एक तरफ केस बढ़ रहे हैं तो दूसरी तरफ लापरवाही भी सामने आ रही है। दिली सरकार ने दिली कोरोना नाम की एक आप जारी की है और इस आप से ये पता लगाया जा सकता है कि किस अस्पताल में कोविड-19 मरीजों के लिए कितने बेड खाली हैं। लेकिन इसके बाद भी मरीजों की बहुत शिकायते हैं। एलन जेपी अस्पताल पर आरोप लगा है कि उसने एक मरीज को एंट्री देने से इंकार कर दिया जिसके बाद मरीज की अस्पताल के गेट पर ही मौत हो गई। दिल्ली का ये एलन जेपी अस्पताल है। जिसमें उन्होंने लिखा। इस ट्वीट को आमन बृत ने दिल्ली के मुख्यमंत्री और स्वास्थे मंत्री को टेग भी किया था। ट्वीट करने के कुछ देर बाद ही अमन बृत ने एक और ट्वीट किया जिसमें उन्होंने लिखा। उनकी मौत हो चुकी है। सरकार ने हमें फेल कर दिया। एलन जेपी अस्पताल का एक मामला सामने आया। एक महिला अपने पिता को लेकर अस्पताल के बाहर खड़ी रही। पिता कोरोना पॉजिटिव पाए गए थे। जिसके बाद उन्होंने लगा ता ट्वीटर पर अलग-अलग माधिमों से, अर्विन के जुवाल से मदद मांगी लेकिन उन्हें कोई मदद नहीं मिल पाई। वो अस्पताल के बाहर खड़ी थी जब अस्पताल में उन्होंने जाकर कोविट के अपने पिता को भरती करवाने के लिए बेड के लिए पूछा तो अस्पताल ने मना कर दिया। अस्पताल ने कहा कि उनके पास कोई भी कोविट बेड इस वक्त प्लब नहीं है। जब अपने पिता को गंगराम अस्पताल ले जारे लही थी पिता की तबियत बहुत जादा खरा थी जिसके बाद पिता ने बीच रास्ते में ही दम तोड़ दिया और उनकी मौत हो गई। दिल्ली का यहाल तब है जब दिल्ली के सरकार ने दिल्ली कोरोना नाम का एप लॉंच किया है जिसे साफ साफ पता लग जाता है कि किस अस्पताल में कोरोना के मरीजों के लिए कितने बेड खाली हैं। जिस वक्त अमनप्रीत अस्पताल के बाहर खड़ी होकर अपने पिता को अस्पताल में भरती करने की गुहाली हैं। लगा रही थी उस वक्त भी दिल्ली कोरोना एप अस्पताल में खाली बैड दिखा रहा था। कई सवाल जो है वो इस वक्त दिल्ली सरकार पर इस मामले को लेकर उठ रहे हैं कि आकिर अगर बेड की संक्या है तो मरीजों को भरती क्यों नहीं किया जा रहा है। कई ऐसे मामले भी सामने आ रहे हैं कई ऐसे केसे सामने आ रहे हैं जिसमें ये पता चल रहा है कि जो इस एप पर डेटा अपलोड किया जा रहा है वो डेटा अस्पताल में जो असल में आंकड़े हैं उससे काफी जादा अलग है। बुज़ूर की मौत के बाद जब विवाद बढ़ा तो LNGP अस्पताल की तरफ से सफाई आई अस्पताल की तरफ से कहा गया LNGP अस्पताल की Auto Generated Electronic Casualty Record ने 7 बचकर 37 मिनट पर मरीज़ को Broad Dead रजिस्टर किया ड्यूटी पर तेनाथ अस्पताल के स्टाफ ने कन्फरम किया कि मरीज़ को 7 बचकर 10 मिनट से साड़े साथ के बीच लाया गया अस्पताल इस बारे में भी सफाई देता है कि मरीज़ को अस्पताल में दाखिल नहीं किया गया अंदर आने के बाद मरीज़ को डॉक्टरों ने देखा दिल्ली के स्वास्ते मंत्री ने भी उसे बात को दोहराया जो LNGP अस्पताल की तरफ से कहा गया दिल्ली स्वास्ते वे भाग की टीम आज अमनप्रीत के घर जाएगी